श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। श्री अश्वत्थामा शिवमहापुराण कथा जो कि पंडित प्रदीप जी मिश्रा के द्वारा बाची जा रही बुरहानपुर मध्य प्रदेश में। कथा का दूसरा दिन समाप्त हो चुका है और कथा के दूसरे दिन में गुरुजी ने बहुत ही सारे अच्छे अच्छे और अद्भुत आश्चर्यजनक पत्र पढ़े। वो सारे पत्र पढ़ के सुन के आपको भी लगेगा कि महादेव की सच्ची कहानी चल रही है। तो चलिए सबसे पहला पत्र हम लोग पढ़ते हैं। सबसे पहला पत्र आया था गुरुजी के पास पुष्प जी का, जो कि बुरहानपुर से ही रहने वाली थी। उन्होंने पत्र में लिखा था कि उनकी छोटी बहन सरस्वती पाटिल का विवाह का बारह साल हो गया था, लेकिन कोई भी संतान नहीं हो रहा था। बहुत सारे पैसे उन्होंने खर्च कर दिए, बहुत सारे डॉक्टर से भी दिखा लिए, फिर भी कुछ नहीं हुआ। उसके बाद गुरुजी द्वारा बताया गए आंकड़े जर, सफ़ेद आंकड़े का जर वाला जो उपाय है, जो कि मैंने अपने वीडियो में भी कई बार आप लोगों को समझाया है, तो उनका उपाय करना शुरू कर दिया। महादेव की दया से आज उन्हें दो बच्चे का जन्म दिया है। तो आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं कि उनको मैंने फ़ोटो भी आप लोगों के साथ साझा किया हूँ और उन्होंने जल चढ़ाना भी शुरू कर दिया था और बेलपत्र भी खाना शुरू किया था। उसके बाद दूसरा पत्र आया था दिव्यानी राजेश भारती जी का, जो कि बुरहानपुर से रहने वाले थे। कोरोना काल से वो कथा गुरुजी की सुन रहे थे, लेकिन उनके भाई की खतरनाक, मतलब बहुत ही खतरनाक एक्सीडेंट हो गया, तो उसके बाद वो कोमा में चले गए थे और वेंटिलेटर पे भी थे। डॉक्टर ने बोल दिया था कि बचने की कोई भी चांस नहीं है, निन्यानवे परसेंट तक शरीर काम करना बंद कर दिया था। डॉक्टर ने 48 घंटे का समय दिया, फिर भी ठीक नहीं हो पाया। उसके बाद उसके अगल बगल में कहीं पे किसी ने सीहोर का कंकर संकर रखा हुआ था, उसका पानी पिलाना शुरू किया। शिवजी पे चढ़ा हुआ जल मंगवाया और एक बेलपत्र मंगवाया। बेलपत्र उसके पलंग पे रख दिया और उसके जल शरीर पे थोड़ा थोड़ा लगाना शुरू कर दिया। थोड़े देर के बाद खबर आई कि उनके भैया की नेत्र धीरे धीरे खुल रही और अभी वह पूरी तरह से स्वस्थ हो चुके हैं। उसके बाद जो चौथा पत्र आया हुआ था वो था पंडित देवेंद्र बापू जी का, जो कि बुरहानपुर से आए थे। दो साल पहले वो कहीं पे एक सेठ जी के पास गए थे। उसको क्या होता था कि उनके शरीर में हर गर्मी में फोफड़े हो जाते थे, शरीर पे लाल लाल धब्बे होने लगते थे। तो उनके सेठ जी ने कहा कि हम आस्था चैनल पे गुरुजी की कथा आती है, हम भी सुनते हैं और तुम भी वहाँ पे सुनो। उसके बाद उसी कथा के दौरान गुरुजी ने बताया हुआ था एक दुर्वा बेलपत्र और जल वाला उपाय महादेव के ऊपर चढ़ाने का। तो उसने क्या किया, यह उपाय शुरू किया, बेलपत्र खाना शुरू कर दिया और वो जल जो है महादेव के शिवलिंग वाला जल अपने शरीर पे लगाना शुरू कर दिया। बहुत सारे डॉक्टर को भी दिखाया था मगर कोई भी आराम नहीं मिली। हर गर्मी में उसे ये प्रॉब्लम हो जाती थी, लेकिन गुरुजी द्वारा बताया गया उपाय उन्होंने किया और अभी वो पूरे एकदम उसका शरीर स्वस्थ हो चुका है। उसके बाद चौथा पत्र आया था किरण जी का। इनकी बेटी इंदौर जा रही थी, सॉरी उज्जैन जा रही थी महादेव के दर्शन करने के लिए। रास्ते में अचानक एक्सीडेंट हो गया। डॉक्टर ने जवाब दे दिया था कि कुछ नहीं हो सकता, लेकिन उन्होंने महादेव का नाम कुंदकेश्वर महादेव के नाम से दवाई देना शुरू कर दिया और धीरे धीरे इस बच्ची का होश आना शुरू हो गया। पांचवा पत्र आया था सुनीता जी का। उनके पुत्री का विवाह 2014 ईस्वी में हुआ था। आठ साल से कोई भी संतान नहीं था। डॉक्टर ने मना कर दिया था। फिर इन्होंने टेस्ट बेबी का सोचा, लेकिन डॉक्टर ने उसके लिए भी मना कर दिया था। 2020 से टीवी पे कथा सुन रही थी तो गुरुजी के द्वारा ही बताया गया, उन्होंने उपाय किया। अपने बेटी को बोला कि तुम रुका जी का आप स्मरण करते रहो और उन्होंने बेलपत्री और जल का आचमन कराना शुरू कर दिया। महादेव की दया से अभी डेढ़ महीने का उनका गर्भ है। उसके बाद छठा जो पत्र आया था वो था इमल बाई शिवाजी पवार की। तो इन्होंने जो पत्र में लिखा था कि इनकी किडनियाँ काम करना बंद कर दिया था, डॉक्टर ने डायलिसिस पे आने के लिए बोला था, शरीर काम नहीं कर रहा था, कोई भी दवाई खाते थे मगर दवाई लग नहीं रही थी। तो फिर उन्होंने क्या किया, जैसे कि गुरुजी ने बताते हैं कि अपने कथा में कि आपकी जो दवाई चल रही है वो चलने दीजिए, डॉक्टर दिखा रहे हैं दिखाते रहिए डॉक्टर से, लेकिन जब आप दवाई खाते हैं तो कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेके दवाई खाना शुरू कर दीजिए। तो इन्होंने क्या कि दवाई की थैली लेके आई मंदिर में और मंदिर में भोले बाबा के पास थैली रख के वहाँ से एक बेलपत्र उठा के अपने थैली के दवाई के थैली में डाल लिया, उसे घर लेके आ गई औषधि के रूप में और महादेव का नाम कुंदकेश्वर महादेव के नाम से औषधि खाना शुरू कर दिया, दवाई खाना शुरू कर दिया। उसके बाद जब चेकअप के लिए गई तो दोनों किडनियाँ काम करने लगी थी। ये सारे के सारे महादेव के चमत्कार हैं। आशा करता हूँ कि दी गई जानकारी उपयोगी लगी होगी आप लोगों को, तो कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा।